नमस्कार दोस्तों, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Practice Set 19 नंबर पर बात करेंगे, जिसमें Railway group D का Previous Years Questions रहेगा। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने, Railway group D का Previous Years Questions रहेगा। दोस्तों इस चैनल पर टोटली Previous Years Questions ही कराया जाता है। आप कोई भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, उस एग्जाम्स के Previous Years Questions इस चैनल पर कराया जाता है। तो अगर आपको Previous Years Questions का तैयारी करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर करके इस चैनल से जुड़िए और आप मेरे साथ Previous Years Questions का तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि चूंकि क्लिनिकल थर्मामीटर केवल मानव शरीर के तापमान को मापने के लिए डिजाइन किया गया है, इसलिए यह 35 डिग्री सी से डैश तक की सीमा का तापमान प्रदर्शित करता है। इसलिए यह 35 डिग्री सी से 42 डिग्री सी तक की सीमा का तापमान प्रदर्शित करता है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि 42 डिग्री सी तक। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर कह रहा है कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए संवैधानिक उपचार प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 32 करता है। कौन करता है दोस्तों? अनुच्छेद 32। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि सन उन्नीस सौ उनचालीस में भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्नलिखित में से कौन अखिल भारतीय राज्य लोक सम्मेलन के अध्यक्ष बने थे? तो जवाहरलाल नेहरू जी बने थे। कौन बने थे दोस्तों? जवाहरलाल नेहरू जी। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन फ्रंटियर गांधी के नाम से प्रसिद्ध हैं? चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन फ्रंटियर गांधी के नाम से प्रसिद्ध हैं। तो अब्दुल गाफर खान है। कौन है दोस्तों? अब्दुल गाफर खान जो है वो फ्रंटियर गांधी के नाम से प्रसिद्ध हैं। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक ऐसा इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग कंप्यूटर या अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में मोशन डेटा डालने के लिए किया जाता है? तो ट्रैक बॉल का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है दोस्तों? ट्रैक बॉल का। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर कह रहा है कि गाथा गीत की एक शैली दस कठिया जो है वो किस राज्य में प्रचलित है। मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि गाथा गीत की एक शैली दस कठिया जो है वो किस राज्य में प्रचलित है? तो उड़ीसा राज्य में प्रचलित है। किस राज्य में प्रचलित है दोस्तों? उड़ीसा राज्य में। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन सात नंबर कह रहा है कि टैगोर सांस्कृतिक एवं सभ्यता अध्ययन केंद्र भारत के किस प्रदेश में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। किस प्रदेश में स्थित है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश में। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि टैगोर सांस्कृतिक एवं सभ्यता अध्ययन केंद्र भारत के किस प्रदेश में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर कह रहा है कि किस वर्ष सरोजिनी नायडू द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी? तो सन 1925 ईस्वी में की गई थी। कब की गई थी दोस्तों? 1925 ईस्वी में। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। के दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा टीका है जिसे सी एस I R विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा विकसित किया गया है, जिसके टीकाकरण से जोहे रोग से संक्रमित होने वाले भेड़, बकरी, गाय और भैंस को रोग मुक्त करके उनके दूध और मांस उत्पादन में वृद्धि की जा सकती है। उस वैक्सीन का क्या नाम है दोस्तों? तो उस वैक्सीन का नाम है जेडी वैक्सीन। जेडी वैक्सीन आपका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन बी जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दस नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पर्यावरणीय आंदोलन या संघर्ष है जो सीधे तौर पर पेड़ों की कटाई रोकने से संबंधित है? तो चिपको आंदोलन है। कौन है दोस्तों? चिपको आंदोलन। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पर्यावरणीय आंदोलन या संघर्ष है जो सीधे तौर पर पेड़ों की कटाई रोकने से संबंधित है? तो चिपको आंदोलन है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर कह रहा है कि कौन सी परत पृथ्वी की सतह से शुरू होकर 8 से 14.5 किलोमीटर ऊपर तक विस्तारित होती है। वायुमंडल का यह हिस्सा सबसे घना होता है तथा इस क्षेत्र में लगभग सभी मौसम होते हैं। इस क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो क्षोभ मंडल कहते हैं। इस क्षेत्र को क्या कहते हैं दोस्तों? क्षोभ मंडल। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। जो कथन सही है वो आपको चुनकर बताना है। तो राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र जो है वो उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं। बिल्कुल ऑप्शन ए जो है वो सही है। आपका ऑप्शन ए जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक ऐसी मेमोरी है जो रैम के समान है, जिसका उपयोग कंप्यूटर द्वारा रैम और सीपीयू के बीच डेटा को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। उसका नाम क्या है दोस्तों? तो कैश नाम है। क्या नाम है दोस्तों? कैश। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखने लेते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले मैं यह क्वेश्चन को फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। मुझे उम्मीद लग रहा है कि आपको थोड़ा सा क्वेश्चन कम समझ में आया है, इसलिए मैं क्वेश्चन को फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक ऐसी मेमोरी है जो रैम के समान है, जिसका उपयोग कंप्यूटर द्वारा रैम और सीपीयू के बीच डेटा को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। उसका नाम है कैश। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर कह रहा है कि साल, सगौन, नीम और शीशम फर्नीचर, परिवहन, निर्माण सामग्री बनाने के लिए उपयोगी जैसी सख्त लकड़ी वाले वृक्ष किस प्रकार के वन में पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में पाए जाते हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर कह रहा है कि कंप्यूटिंग के संदर्भ में एक बाइट कितने बिट्स के बराबर होते हैं? कंप्यूटिंग के संदर्भ में एक बाइट जो है कितने बिट्स के बराबर होते हैं? तो आठ बिट्स के बराबर होते हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर कह रहा है कि संविधान के इक्यानवेवां संशोधन अधिनियम 2003 के अनुसार किसी राज्य के मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के डैश से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर कह रहा है कि भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? भारत में मौद्रिक नीति जो है वो कौन बनाता है? तो भारतीय रिजर्व बैंक बनाता है। कौन बनाता है दोस्तों? भारतीय रिजर्व बैंक। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर कह रहा है कि महात्मा गांधी द्वारा महात्मा गांधी द्वारा दीनबंधु की उपाधि किसको दी गई थी? मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट करते रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि महात्मा गांधी जी द्वारा दीनबंधु की उपाधि जो है वो किसको दी गई थी? तो सी एफ एंड्रयूज को दी गई थी। किसको दी गई थी दोस्तों? सी एफ एंड्रयूज को। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन हृदय से गुर्दों तक रक्त पहुंचाती है? चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन हृदय से गुर्दों तक रक्त पहुंचाती है। तो वृक्क धमनी पहुंचाती है। कौन पहुंचाती है दोस्तों? वृक्क धमनी। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर कह रहा है कि रॉबर्ट के खेतों की मिट्टी रेतीली है, उसके खेत के लिए आदर्श फसल कौन सी होगी? तो उसके खेत के लिए आदर्श फसल जो है वो मक्का होगी। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, इतना क्वेश्चन मैं लेकर आया हुआ था। उम्मीद करता हूं कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। मैं वही क्वेश्चन लेकर आया हुआ था जो आपके एग्जाम में इम्पोर्टेंट है, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, आपसे मैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में मिलता हूं। तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों, अपना ध्यान रखिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए। ओके दोस्तों, बाय।